एक्सरसाइज 1.1 का 6th question है यह बोल रहा है कि रीता गोस 20 km towards east from a point A to the point B तो जो रीता है वो 20 km किस तरफ जाते east direction में जाती है एक A point से लेकर B point था ठीक है फिर उसके बाद बोलता है from B she moves 30 km towards west along the same road फिर उसी road से और उसी point से यानि B point से जहां वो लास्ट 20 km में पहुंची है वहाँ से वो वापस आती है 30 km किस direction में वेस्ट डारेक्शन में उसी road पर ठीक है तो if the distance towards east is represented by positive integer then how will you represent the distance traveled towards west जब रिटा east direction में move कर रही है जा रही है तो उसको question में positive integer से represent किया गया है तो obviously जब वो west direction में आएगी तो उसको negative integer से denote किया जाएगा question में पुछाए कि कौन से integer से denote किया जाएगा तो उसको negative integer से represent किया जाएगा by which integer will you represent her final position from A अब यह देखना है कि A मतलब जिस point से वो start की थी उस point से अब वो किस direction में है और किस पोजिशन पर है और कितने किलोमेटर वहां से दूर है या कॉन सांट टीजर है तो इस question को देख लेते हैं एक रफोड़ायग्राम पर बना देते उसका तो ठीक है इस को अपना ऐसा समझ देते हैं यह एक रफ डाइगरम बना देते हैं इसका यह समझ दो एक नम उसका रोड है यह इस्ट हो गया यह वेस्ट हो गया तो पोस्चन के एसाब से क्या होते कि रीता जो है वो पहले ट्वैंटी किलोमेटर इस की तरफ बढ़ती है तो एक पॉइंट ले लेते हैं आपर सपोज एक पॉइंट है इस पॉइंट से वह रोर यह है 20 इस की तरह को बढ़ती है यह पॉइंट हो गया उसका बी यह है 20 km अब क्या होता है इसी पॉइंट से रिता फिट वापस आती है किस डिरेक्शन में वेस्ट डिरेक्शन में इस तरह किते किलोमेटर 30 km तो 30 km कहा से आती है पॉइंट B से 30 km ठीक है तो पॉइंट B से A तक 20 ओलरी है तो यहाँ पर और 10 km चल जाएगी तो यह 30 हो जाएगा इसको माल लेटे पॉइंट C ठीक है यह पॉइंट B से C तक की हो गया 30 km तो पॉइंट B से C तक की हो गया तो पॉइंट B से C तक की हो गया कि जब वो अगर से साइन से डंनोट करेंगे तो StreetATT B दात है उसको निगेटिव से णीडाय होता है यह 0 को सबक्राइन से साइन साइन लेटवा पॉइंट्ट साइण से निगेटिवागा थिगए तो इसको स्व empowerment होगा है और तो इसको यह तो आप इसको स्वी c है और YouTube म3 पॉइंट एको सपोज आपन 0 माल लेते हैं, 0 किलिमन तो 0, 0, 20 इधर 30 हो गया था, ठीक है, और स्टाट करते हैं, इसका जो पहला कोश्ण को पूचा दा, पूचा दे की वो कौन से, मतलब वो जो इंटेजर इसको किसे डिरेप्रेजेंट करेंगे, तो इंटेजर को आँगो, तो distance towards east जो है, वो positive है, तो towards west जो है, वो negative हो जाएगा, तो देखलो, distance towards east is positive, so distance towards west is negative, ठीक है, और तो west ही तरा पा रहे है, तो वो negative, अब जो वो question में दिया हुए, उसके साब से पहले लिख लिए थे है, वो 20 km east कितरब move करती है, ठीक है, रीता moves towards east किता move करती है, 20 km, अब वो उस direction से, फिर west कितरब आती है, ठीक है, वेन रीता moves towards west कितना आती है, 30 km, ठीक है, तो उसका final position क्या हो जाएगा, उसका final position तो C है, इस direction में, किस direction में, west direction में, ठीक है, उसका final position अमनों question पूछा है, final position of रीता, रीता का final position क्या हो जाएगा, 30, ठीक है, 30, sorry, इस direction में था, पहले गई 20, 20, minus 30 km, ठीक है, अब ये plus है, ये minus है, तो हमारा rule क्या बोलता है, plus into minus minus, यानि कि दोनों के बीच में, सब्स्रक्शन होगा, 30 minus 20 होता है 10, sign किसका लगेगा, minus का, क्योंकि 30 बढ़ा है, minus 10 km, या फिर minus 10, इसका final position है, वो minus जान है, और उसको negative integer से represent करेंगे, क्योंकि ये opposite direction में जा रहा है, ठीक है, So, final position is represented by negative integer, ये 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 सकता है, minus 10, ये? बाल बाल अबर अबर जब कर दो लिए ऑन वाल